हेलो नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सब लोग। मैं अमोल सबका स्वागत करता हूँ आज के इस market analysis के वीडियो में। ये वीडियो देखने से पहले कल का वीडियो देखो, कल के वीडियो देखो, मैं बताऊंगा ही कल क्या मैंने वीडियो में बताया था, लेकिन आप प्रूफ के लिए कल का वीडियो देख लो। कल क्लियरली बोला था आज मार्केट ऊपर जाएगा। मार्केट की जो जो रैली है, डाउनफॉल जो है वो रुक गया है, अब मार्केट ऊपर जा सकता है। और क्लियरली बोला था कल हम क्या बाय करेंगे, कल मतलब आज हम क्या बाय कर सकते हैं, क्लियरली बोला था उस वीडियो में। मैंने बोला है इन्वेस्टमेंट के लिए भी बोला था, स्विंग के लिए भी बोला था, थोड़ा थोड़ा कैसे स्टार्ट करना है वो भी कल के वीडियो में समझाया था। कहने का मतलब इतना है दोस्तों कि जो एनालिसिस हम करते हैं उसकी जो एक्यूरेसी लेवल है वो हाई है। मैं ये कभी बोलूंगा नहीं कि हमारा हंड्रेड परसेंट जो मैं एनालिसिस करता हूँ वो सही रहेगा, लेकिन जो एक्सपीरियंस और जो डेटा बताता है उसको सिंक्रोनाइज करके कुछ प्रेडिक्शन मैं आपको देता हूँ जो ऑलमोस्ट सही होता है। हंड्रेड परसेंट किसी का भी मार्केट में प्रेडिक्शन सही नहीं होता है। ओके, मैं कभी बोलूंगा नहीं कि मेरा हंड्रेड परसेंट सही होगा, लेकिन जो आज तक जो प्रिडिक्शन दिया है उसके हिसाब से तो हमारा एनालिसिस सब सच हो रहा है। सो, जो लोगों ने आज प्रॉफिट बनाया उन सबको बहुत बहुत बधाई। आज बहुत सारा पैसा हमारे स्टूडेंट्स ने बनाया है, दस हजार, बीस हजार, पंद्रह हजार, पाँच हजार, ऐसे प्रॉफिट्स हमारे स्टूडेंट्स ने बनाए। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप आप ज्वाइन कर लो, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैं आज इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालूंगा। और हमारे साथ लाइव सेशन भी करो, लाइव सेशन में भी आज हमने अच्छा पैसा बनाया है दोस्तों। अब करते हैं कल के मार्केट की बात। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि रैली चालू हुई है, ये एक पुल बैक रैली है, ये एक पुल बैक रैली है। ये कंटिन्यू रहने के लिए अभी मार्केट कौन से प्राइस पे बंद हुआ है, चौबीस हजार चार सौ के ऊपर बंद हुआ है, पाँच सौ के आसपास मार्केट आज बंद हुआ है, मतलब डे हाई पे आज मार्केट बंद हुआ है। अगर कल मार्केट पॉजिटिव रहेगा या फिर आपको लगता है रहना चाहिए, तो मार्केट की जो कल की ओपनिंग है वो चौबीस हजार पाँच सौ के ऊपर होनी चाहिए। चौबीस हजार पाँच सौ एक इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल है, उस लेवल पे इतना ज्यादा ओपन इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन आज रिजेक्शन हमें उसी लेवल से मिला है। चौबीस हजार पाँच सौ का जो लेवल है उसी लेवल से हमको रिजेक्शन आज मार्केट में मिला है। मार्केट ने ट्राई किया टेस्ट करने के लिए, लेकिन फाइनली मार्केट चौबीस हजार चार सौ चौवन पचास के आसपास बंद हुआ है और डे हाई आज बना है चौबीस हजार चार सौ eighty four, twenty four thousand four hundred and eighty four day high बना है। कल के लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल बनता है ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, एक इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल है। और ये ब्रेक होने की भी थोड़ी प्रोबेबिलिटी प्रोबेबिलिटी लग रही है, ये ब्रेक होने के भी चांस है कल। लेकिन ओवरनाइट मार्केट में कुछ भी हो सकता है, हम बोल नहीं सकते। अभी जो करंट डेटा है, करंट डेटा के बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ कि कल मार्केट पॉजिटिव ओपन हो सकता है और कल भी मार्केट में एक अच्छा पुल बैक मूव आ सकता है। आज थोड़ा एक जगह पे हमें हमको एक झोल मिला मार्केट में। मार्केट सुबह निगेटिव ओपन हुआ, बहुत देर तक निगेटिव भी था। निफ्टी और बैंक निफ्टी में सिंक्रोनाइजेशन नहीं हो रहा था। जैसे मैं बोल रहा हूँ आपको बहुत दिनों से कि निफ्टी जो है वो निगेटिव है, लेकिन बैंक निफ्टी में कंपनियों के जो रिजल्ट्स है, बैंकिंग की जो इंडेक्स जो इंडेक्स है, जो स्टॉक्स है बैंक के, उनके जो क्वार्टर रिजल्ट्स है वो अच्छा आए हैं, इसलिए बैंक के स्टॉक्स में अच्छी रैली आ रही है। आज बैंक निफ्टी बहुत अच्छा परफॉर्म किया, कल भी किया, और ये जो डाउनफॉल है इसमें बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस अच्छा ही रहा है, लेकिन निफ्टी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है। निफ्टी का परफॉर्मेंस अच्छा होने के लिए निफ्टी की जो बाकी कंपनी है उनका भी जो इस क्वार्टर का रिजल्ट है वो अच्छा आना चाहिए। मार्केट थोड़ा हायर वैल्यूएशन हो चुका है मार्केट का, लेकिन इतनी इजीली मार्केट ऊपर नहीं जाएगा। कल भी प्रोबेबिलिटी तो लग रही है कि मार्केट पॉजिटिव ओपन होगा और पॉजिटिव रह सकता है, लेकिन वॉलेटिलिटी मार्केट में बहुत है। इंडिया विक्स बढ़ चुका है, इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी बहुत है। इस इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी और विक्स की वजह से एक हमें स्टॉप लॉस भी आज मार्केट में हुआ। बाकी हमें सब प्रॉफिट्स हुए हैं और वॉलेटिलिटी की वजह से मार्केट पे हमने बॉटम भी कैच किया, बॉटम कैच करके 200 पॉइंट्स का एक बैंक निफ्टी का मूव भी कैच किया है। आप हमारा लाइव सेशन अटेंड कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। सो लाइव सेशन में हम जो ट्रेड्स देते हैं आप उसको समझ सकते हैं, और जिनको एक्सपीरियंस है ऑप्शन मार्केट में काम करने का वो लोग ट्रेड भी ले सकते हैं दोस्तों। सो कल बैंक निफ्टी की तो तैयारी है पॉजिटिव रहने की, बैंक निफ्टी की। निफ्टी का भी जो डेटा है निफ्टी का, वो भी हमें एक अच्छा खासा इंडिकेशन दे रहा है। कल भी हम बैंक निफ्टी में ही काम करेंगे। अगर ऐसा ही डेटा कंटिन्यू रहा बैंक निफ्टी का और डे हाई के ऊपर क्लोजिंग होती रही बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी में भी अच्छा खासा एक और तगड़ा पुल बैक और एक्सपेक्टेड है। अभी बैंक निफ्टी पे हमें रेजिस्टेंस जो दिख रहा है दोस्तों वो 52,500 की लेवल पे लग रहा है। 52,500 का जो लेवल है वो वहाँ पे डायरेक्टली एक क्लियर रेजिस्टेंस हमें शो हो रहा है। 52,500 करंटली, मतलब 200 पॉइंट ऊपर बैंक निफ्टी को एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है। 200 पॉइंट ऊपर, 200 250 पॉइंट ऊपर जाने के बाद ही बैंक निफ्टी में एक रेजिस्टेंस मिल सकता है। मतलब आराम से हमें 200 पॉइंट का एक स्पेस मिल सकता है ट्रेड लेने के लिए, लेकिन वॉलेटिलिटी हाई होने की वजह से थोड़ा हमें संभल के मार्केट में काम करना है। ओके, पीसीआर का जो डेटा है, पीसीआर का डेटा, निफ्टी का पीसीआर का डेटा अभी फेवर में आ चुका है पुट राइटर्स के। निफ्टी का जो ओपन इंटरेस्ट का डेटा है वो फेवर में आ चुका है पुट राइटर्स के, मतलब पुट राइटर्स ने मार्केट की कमांड हाथ में ले ली है। और बैंक निफ्टी का भी सेम ऐसा ही है, उसका भी पुट का डेटा जो है पुट राइटर्स के कमांड में है, मतलब क्लियरली इंडिकेशन मिल रहा है मार्केट ऊपर जा सकता है। जो लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो लोग स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं, जो लोग एसआईपी कर रहे हैं, वो कंटिन्यू कर सकते हैं। अभी अभी मार्केट में थोड़ी शांति आई है। ओके, सो आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं। Thank you so much.